Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके जो dushman हैं उनके जीवन में क्या चल रहा है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे, है ना। और अभी तक अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ आपको बताना चाहती हूँ कि 15 मई से जो है हमारा जो टैरो है उसका बेसिक कोर्स जो है उसका नेक्स्ट बैच जो है वो 15 मई से स्टार्ट होगा। अगर आप चाहते हैं सीखना टैरो मेरे साथ, आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, है ना। एक महीने का कोर्स रहेगा और जो फीस रहेगी वो रीज़नेबल रहेगी, सर्टिफाइड कोर्स रहेगा, आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा, है ना। और वन मंथ मिनिमम टाइम और उससे ज़्यादा भी हो सकता है ना। तो अगर आप चाहते हैं बेसिक सीखना मेरे साथ तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे कार्ड निकल कर आ रहे हैं। तो Current energy देखते हैं आपके दुश्मनों की Current energy क्या चल रही है, किस एनर्जी में है आपके dushman इस समय, है ना, क्या चल रहा है आपके दुश्मनों की life में। और ये जो है टाइमलेस Collective reading है, ये ज़्यादातर लोगों के साथ रिजोनेट करेगी। Man holding a coin, anxiety, the temple path, adjacent possibilities, and bottom of the deck आया है door to personal healing and happiness. आपके दुश्मनों की ये Current energy है। और भी हम कुछ कार्ड्स लेंगे, टैरो से भी लेंगे कुछ कार्ड्स। आपके दुश्मनों की Current energy क्या चल रही है, यहाँ पर देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स, आपके दुश्मनों की current energy, six of swords, आपके दुश्मनों की Current energy क्या चल रही है, एम्प्रेस, आपके दुश्मनों की Current energy क्या चल रही है। यहाँ पर आया है ace of cups, the hanged man, ten of wands, the hermit, queen of swords, magician, one more card, page of pentacles, bottom of the deck ace of pentacles. अगर बात करें हम राशि की तो पेंटिकल्स एनर्जी बहुत ज़्यादा निकल कर आ रही है। मीन्स आपके दुश्मन, अ, जो है अभी इस समय अपनी, अपने फाइनेंसेस को लेकर, अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं। खुद की हीलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, हील होते हुए दिखाई दे रहे हैं, किसी चीज़ से ग्रस्त हैं, परेशानियों से ग्रस्त हैं। कह सकते हैं कोई फाइनेंशियल इश्यूज आपके दुश्मनों की life में चल रहे हैं, हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं आपके दुश्मनों की life में, है ना। और अगर बात करें आपकी राशि की तो वृष, कन्या, मकर आपकी राशि हो सकती है, तुला आपकी राशि हो सकती है, मरकरी आपका बहुत स्ट्रांग है, कन्या आपकी राशि हो सकती है, है ना, और मीन आपकी राशि हो सकती है। यहाँ पर मरकरी जो है बहुत स्ट्रांग आपका हो सकता है। मीन्स आपका मरकरी स्ट्रांग मतलब आपका बुध बहुत स्ट्रांग है। बुध जिसका स्ट्रांग होता है बहुत विवेक, उसमें बुद्धि, विवेक और कह सकते हैं स्पीकिंग स्किल बहुत अच्छा आता है, कम्युनिकेशन स्किल। वीनस आपका बहुत स्ट्रांग हो सकता है आपके बर्थ चार्ट पे ज़्यादातर लोगों का। और यहाँ पर जो है मुझे राशि और भी कुछ साइंस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो सोर्स की एनर्जी, मिथुन, तुला और कुंभ, ये साइन भी बहुत स्ट्रॉन्ग इस रीडिंग में दिखाई दे रहे हैं। तो ये छह साइन जो हैं बहुत स्ट्रॉन्ग हैं इस रीडिंग में। अगर बात करें हम डेट ऑफ बर्थ की, तो जनवरी आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ हो सकता है, मार्च हो सकता है, दिसंबर हो सकता है, अक्टूबर हो सकता है, सितंबर हो सकता है, है ना। और जनवरी मैंने आपको बता ही दिया, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि किन चीज़ों को आपके शत्रु फेस कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो Current energy, यहाँ पर दो चीज़ें आई हैं यहाँ पर, मैन होल्डिंग अ कॉइन और एंग्जाइटी। बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी फील कर रहे हैं। एंग्जाइटी किस चीज़ को लेकर? फाइनेंसेस को रिलेटेड से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही है। इसलिए द टेम्पल पाथ, स्पिरिचुअल होते हुए आपके जो है शत्रु दिखाई दे रहे हैं, है ना। आप उनको अध्यात्म, अध्यात्म की ओर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़, उनको ऐसा लग रहा है एक रास्ता बंद हो गया तो कहीं और से जो है रास्ता निकल आए, इस इन चीज़ों की खोज कर रहे हैं, है ना। हो सकता है हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हो सकता है जॉब से रिलेटेड हो, करियर से रिलेटेड हो, लेकिन बहुत एंग्जाइटी में है, अपने आप को हील करना चाहते हैं। Do to personal healing and happiness, खुशियाँ चाहते हैं, बट खुशियाँ कहाँ से आएंगी? अगर आपने कर्मा अच्छे नहीं करे, अगर आपने किसी का बुरा करा है तो खुशियाँ आपकी life में कैसे आ सकती हैं? और आज का जो समय है, कलयुग कह सकते हैं, बहुत इंस्टेंट समय है, इस हाथ दे और इस हाथ ले, वो वाला हाल है। तो यहाँ पर सेम, अगर आपके शत्रुओं ने आपके साथ ठीक नहीं करा, आपके साथ कुछ गलत चीज़ें करी हैं, तो एंग्जाइटी फेस कर रहे हैं। अब भगवान की शरण में जा रहे हैं तो जाना तो ठीक है, भगवान की शरण में तो जा रहे हो, बट अपने गुनाहों को भी तो कबूल करो, अपना पश्चाताप भी तो करो, है ना। जो आपने गलतियां करी हैं वो गलतियां करते हुए, वो पश्चाताप करते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं, बस किसी भी तरह से उनको जो है उनका काम होना चाहिए। यहाँ पर ये जो कार्ड, किसी भी तरह से उनकी life में रास्ता उनको मिलना चाहिए निकलने का, ये आपके शत्रु जो हैं चाह रहे हैं। और यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, कोई एक्शन होते हुए इनकी life में दिखाई नहीं दे रहा है, है ना, अभी फिलहाल। साथ साथ सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, मूव ऑन कर रहे हैं, कहीं शिफ्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ टेन ऑफ वॉन्ड्स में भी देखिए, यहाँ भी शिफ्ट होते हुए कहीं दिखाई दे रहे हैं, करियर चेंज करते हुए दिखाई दे रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह सेटल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इनकी life में कुछ चीज़ों को लेकर हो सकता है परेशानियां चल रही हैं, है ना। यहाँ पर किसी रिप्लाई का, किसी रिस्पॉन्ड का, किसी तरफ से इंतज़ार कर रहे हैं कि कहीं से इनको जो है अच्छी खबर मिल जाए, कहीं से इनको जो है फाइनेंसेस से रिलेटेड कोई रास्ता इनकी life में निकल आए, बट नहीं निकल रहा है। तंत्र मंत्र का सहारा लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, है ना। कुछ हो सकता है कुछ स्पेल कर रहे हों अपनी life को ठीक करने के लिए। द एम्प्रेस का कार्ड है। जीवन में हारमोनी नहीं है, खुशियाँ नहीं है, है ना। रिलेशनशिप अगर बात करें तो अच्छी नहीं चल रही है इनकी रिलेशनशिप। चीज़ों को मैनिफेस्ट, अगर ओवरऑल एनर्जी अगर मैं कहूँ तो चीज़ों को मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक आया है हमारा एस ऑफ पेंटिकल और शेडो कार्ड आया है पेज ऑफ कप्स। शत्रुओं की आपके ख्वाहिशें बहुत हैं, है ना, बट यहाँ पर एक स्टेबल बिगिनिंग करने, करना चाहते हैं जो कि हो नहीं पा रही है, है ना। क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में है, बहुत ज़्यादा कह सकते हैं बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं, है ना। जब क्या होता है कि इंसान की life में जब कुछ अच्छा नहीं चलता तो उसको फ्रस्ट्रेशन आना, इरिटेट होना एक लाजमी बात है, क्योंकि जब ठीक नहीं चलेगा तो इंसान इरिटेट तो होगा ही, गुस्सा तो उसको आएगा ही, है ना। इसी तरह से आपके शत्रु क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में है, बहुत हार्श टोन में दिखाई दे रहे हैं, बहुत गुस्से में दिखाई दे रहे हैं और इनका जो कह सकते हैं ये अपनी कम्युनिकेशन स्किल के कारण जो है और अपनी स्थिति को बिगाड़ते हुए नजर आ रहे हैं। द हर्मिट का कार्ड है, अकेलापन महसूस कर रहे हैं, कोई साथ नहीं दे रहा है, परेशान हो रहे हैं, साथ साथ बहुत बोझ अपनी जीवन में बहुत बोझ फील कर रहे हैं और अटका हुआ महसूस कर रहे हैं। जैसे बीच में इंसान अटक जाता है ना, ना बाहर निकल पा रहा ना जा पा रहा। और ये जो स्थिति होती है ये इतनी कह सकते हैं खौफनाक या ये कह सकते हैं दर्दनाक स्थिति होती है जब इंसान बीच में कहीं पर अटक जाता है, जब उसको रास्ता नज़र नहीं आता, है ना, उस समय इंसान बहुत ज़्यादा परेशान तिल मिला उठता है, क्योंकि काम इनके बनते हुए दिखाई नहीं दे रहा है, इनकी life में कोई एक्शन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और भी हम कुछ कार्ड्स लेंगे।
ओशो ज़ेन से भी कुछ कार्ड लेंगे कि क्या चल रहा है इनकी life में। ओशो ज़ेन से भी कुछ कार्ड लेंगे कि क्या चल रहा है इनकी life में। तो यहाँ पर आ रहा है एग्जॉशन। देखिए इतना थका हुआ महसूस कर रही है इंसान, देखो कितना थका हुआ है, इसके चेहरे से पता लग रहा है कि इसकी हवाएं उड़ी हुई हैं और इसके चेहरे पर बारह बज रहे हैं, है ना। क्योंकि आपके शत्रुओं को ज़्यादातर देखिए सिक्स सेवेंटी एट्टी परसेंट लोगों के लिए कहूँगी कि आपके शत्रुओं को उनका कर्मा मिलना स्टार्ट हो गया है, है ना। तो इस तरह से बहुत परेशान होते हुए आपके शत्रु दिखाई दे रहे हैं। हीलिंग, फिर से हीलिंग का कार्ड आ गया। हीलिंग चाहते हैं अपनी life में, हर चीज़ की हीलिंग, खुशियों की हीलिंग, हेल्थ की हीलिंग चाहते हैं। बीमार हो, हो सकता है, हो सकता है किसी तरह की बीमारी से पीड़ित हो। यहाँ पर शेयरिंग, बट लोगों से शेयरिंग शेयर नहीं कर पा रहे हैं, लोगों से अपनी बातों को शेयर नहीं कर रहे हैं, है ना। क्योंकि अब उनको कर्मा मिलना तो स्टार्ट हो गया, लेकिन क्या करें, अंदर से तो लानत मिल ही रही है कि इन्हें इन्होंने गलत करा है दूसरों के साथ, तो इनको कर्मा तो मिल ही रहा है। समझ में तो इनको आने ही लगा है कि इनको कर्मा मिलना स्टार्ट हो गया है। प्लेफुलनेस, जो प्लेफुलनेस की स्थिति में ये पहले रहते थे, अभी ये स्थिति इनकी ख़त्म हो गई है, है ना। अब बहुत परेशानी में है। न्यू विजन चाहते हैं, कोई नया विजन स्टार्ट करना। इनका जो न्यू विजन है वो स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं जिससे इनकी life में कुछ अच्छा हो जाए, इनकी life में कुछ बेहतर हो जाए। कंपैरिजन, अब ये तुलना करने लगे हैं अपने जीवन की, है ना। इनका जीवन बद से बदतर हो गया है, कंपैरिजन होने लगा है पास्ट से प्रेजेंट का, है ना। अब सोचने लगे हैं कि कैसा हो गया, मेरी life कैसी हो गई है। पार्टिसिपेशन, किसी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं, किसी चीज़ में भाग नहीं ले रहे, अपने आप को हर्मिट मोड में ले आए हैं, अकेले रहना पसंद कर रहे हैं, कहीं जाना आना पसंद नहीं कर रहे हैं, है ना। तो इस स्थिति में दिखाई दे रहे हैं। साइलेंस, बहुत चुप चुप हैं, बहुत शांत, चुप, बोल नहीं पा रहे, अब शब्द ही नहीं निकल रहे इनके मुंह से, क्योंकि कर्मा जो इतने ख़राब कर लिए हैं।
अंदर से इनकी आत्मा इनको धिक्कार रही है, बट ऊपर से किसी को कुछ भी बोल नहीं पा रहे हैं, चुप हैं। पास्ट लाइफ, देखिए पास्ट लाइफ के भी कर्मा ये भोग रहे हैं। अगर पास्ट लाइफ में इन्होंने कोई कर्मा किया है तो वो भी भोग रहे हैं, है ना। और भी हम कार्ड्स लेते हैं। तो बहुत खराब स्थिति आपके शत्रुओं की हो गई है। मूवमेंट टू मूवमेंट सोच सोच के एक एक कदम रखा जा रहा है, सोच सोच के चल रहे हैं कि क्या करें क्या नहीं करें, है ना। क्योंकि अब जो है इनकी नैया डूबने लगी है। इनर वॉइस, अंतर से इनको आवाज़ आने लगी है, है ना। कहते हैं ना कि इनर वॉइस, अंतरात्मा बोलने लगी है अब, है ना। बियॉन्ड इल्यूजन, इनकी life में एक ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, है ना। इनकी life में एक बदलाव आ रहा है और चेंज आ रहा है। और चेंज किस लिए आ रहा है? क्योंकि ये अपने कर्मा जो है क्लिनज कर रहे हैं, अपने कर्मा भोग रहे हैं, इसलिए बदलाव तो आना ही था, है ना। तो इस तरह से इनकी जो स्थिति है बहुत बिगड़ चुकी है, हील नहीं हो पा रहे हैं, शेयर नहीं कर पा रहे हैं बातों को, किसी से भी शेयर नहीं कर रहे हैं। और जो प्लेफुलनेस पास्ट में इनकी life में दिखाई दे रही थी वो ख़त्म हो गई है। अपने जीवन को कंपेयर करने लगे हैं कि क्या हाल हो गया है इनका, देखने लगे हैं, अपने आप को देखकर जो है तरस खाते हैं और सोचते हैं कि क्या, और किसी भी चीज़ में यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। बहुत साइलेंट वाली स्थिति है, बहुत शांत हो चुके हैं। और इनकी life में जो हो रहा है वो आप सोच भी नहीं सकते, सोच से बाहर है। यहाँ पर देखिए द क्रिएटर का कार्ड आया है, क्रिएटर इनको दंड दे रहा है, ईश्वर इनको दंड दे रहा है। और शेडो कार्ड आया है प्रोजेक्शन, है ना, लोगों को इनका असली चेहरा दिखने लगा है। तो अब जो है इनकी life का कह सक-, कह सकते काउंटडाउन स्टार्ट हो गया है। बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं।
और एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा है। धर्म का सहारा ले रहे हैं, तंत्र मंत्र का ले रहे हैं, कुछ स्पेल कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं कि चीज़ें ठीक हो जाएं, बट होंगी कहाँ से? आप किसी का दिल दुखाओगे और आप सोचोगे कि हमारा सब कुछ ठीक हो जाए, आप दूसरों का बिगाड़ करके और सोचो कि हमारा अच्छा हो जाए, कभी नहीं हो सकता। आप दूसरों को रुलाकर हंसने की कोशिश करोगे, आप कभी नहीं हंस सकते, चाहे वो कोई भी हो। वो शत्रु आपका, चाहे रिलेशनशिप में ऐसा इंसान रहा हो जिसने आपको चीट किया हो, धोखा किया हो, उसके साथ भी सेम चीज़ें होंगी। अगर किसी ने आपको छोड़ा है, भरी भराई कहते हैं ना कि थाली में लात अगर किसी ने मारी है तो उसको क्या होगा, भूखा मरेगा हमेशा। तो ये वाली हा-, हालत है। अगर किसी ने आपका बुरा करा है, अब ये शत्रु कौन हो सकते हैं? आपके वर्क प्लेस के लोग हो सकते हैं, पड़ोसी होते हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, ऐसे लोग हो सकते हैं जो कभी आपके दोस्त रहे और अब जो है वो आपके दुश्मन हैं, उन्होंने आपके साथ चीटिंग की, धोखा करी करा है ना। दोस्त भी कई बार हमारे साथ छल कर लेते हैं, हमारे को यूज़ करते हैं और निकल लेते हैं। और इस तरह से ये जो लोग हैं इनकी life में इनको कर्मा, ज़्यादातर लोगों को आपके जो शत्रु हैं उनको कर्मा मिलना स्टार्ट हो गया है। पास्ट life के कर्मा इन्होंने पास्ट में जो करे हैं, इस life में करे हैं, सब इनके जो हैं इनको मिलना स्टार्ट हो गए हैं। और ये जो शत्रु हैं ये पास्ट life से ही हैं आपके शत्रु, पिछले जन्म है ना, पिछले जन्म में जो लोग आपके साथ बुरा करते हैं वो फिर इस जन्म में आ जाते हैं अपना हिसाब किताब पूरा करने। तो उसी तरह के ये लोग हैं। कुछ कार्ड्स हम और लेंगे, कुछ कार्ड्स हम और लेंगे हैंडमेड्स और देखेंगे आपके शत्रु। देखिए आपके नेबर्स भी हो सकते हैं, कलीग्स भी हो सकते हैं, ये ग्रेजुएट हो सकते हैं कंप्यूटर साइंस में, है ना, पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएट हो सकते हैं। ये इनके ट्रेड्स हैं, इनसे आप पता लगा सकते हैं कि आपके शत्रु हैं। स्पॉटी स्टाइल के कपड़े पहन, पहनते हैं ये लोग। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन इनकी राशि हो सकती है। एरीज, लियो, सेजिटेरियस इनकी राशि हो सकती है। ग्रीन आईज हो सकती है इनकी। फ्रेंडली, देखिए फ्रेंडली अभी आपको कहा था कि फ्रेंड हो सकते हैं पास्ट में, रोमांटिक हो सकते हैं, हो सकता है कोई फ्रेंड रहे हों आपके फ्रेंड जोन में और उन्होंने रिलेशनशिप में आया फिर आपको धोखा दिया हो, इस तरह से हो सकता है। व्हीटिश कम्प्लेक्शन हो सकता है इनका, शॉर्ट और फेट हो सकते हैं। Doctor, healer, reiki healer, tarot card reader, nurse हो सकते हैं।
किसी ने मेरे से कैजुअल स्टाइल के कपड़े पहनते हैं, हो सकता है, है ना। किसी ने मेरे से ये बोला था कि अरे हीलर हैं, रेकी हीलर हैं, टेरो कार्ड रीडर हैं, तो ये कैसे किसी के साथ चीटिंग कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते हैं? तो इंसान ना, इंसान ही तो गलती करता है। अब ज़रूरी थोड़ी है कि हीलर बन गए हैं तो वो उन्होंने गलती करना छोड़ दिया। जिसका जैसा कहते हैं ना कि जिसकी जैसी फितरत है वो अपनी फितरत ज़रूर दिखाता है कहीं ना कहीं। इंसान की फितरत मरते मरते आखिरी दम तक, जो लास्ट मोमेंट, तो खैर मैं नहीं बोलूँगी, मीन्स जब इंसान बूढ़ापा बुढ़ापा आता है, जब वो अपनी मृत्यु की तरफ जाने लगता है, तब भी उसकी जो फितरत नहीं बदलती, वो वैसी ही रहती है। फितरत इंसान की कब बदलती है? लास्ट मोमेंट पे, जब उसको अपनी मृत्यु सामने दिखाई देती है, जब इंसान की सोच जो है बदल जाती है, जब इंसान का सोचने का नज़रिया जो है वो बदलता है, क्योंकि वो आखिरी मोमेंट है, उसको पता है कि उसने क्या, उसको सारे अपने कर्मा दिखना स्टार्ट हो जाते हैं कि उसने कितना गलत करा लोगों के साथ, क्योंकि वो उस समय उस लास्ट मोमेंट पे भुगतता है। इसलिए कुछ अल्फ़ाबेट भी आपके लिए देखूंगी, आपके शत्रुओं के क्या जो है अल्फ़ाबेट हैं, इनिशियल्स, आपके शत्रुओं का नाम कौन से इनिशियल से आता है ये भी देखूंगी। तो यहाँ पर ई हो सकता है, ए हो सकता है, सी हो सकता है, आई हो सकता है, डी हो सकता है, यू हो सकता है, जे हो सकता है और टी हो सकता है। ये आपके शत्रुओं के नाम के इनिशियल्स हो सकते हैं। अब हम देखेंगे कि आपको गाइडेंस क्या आ रही है, आपको जो एंजल्स हैं वो क्या गाइड, गाइडेंस दे रहे हैं, है ना। आपके लिए क्या गाइडेंस है, आपको क्या, किन चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, क्या एंजल्स आपको गाइडेंस दे रहे हैं, ये हम देखेंगे, है ना। मेंडिंग, पहला कार्ड जो आया है mending. Next card soulmates, come to the edge, thinker and clean it up. देखिए कल भी ये कार्ड आया था किसी रीडिंग में, and bottom of the deck आया है ट्रेजर आइलैंड। तो यहाँ पर अगर ओवरऑल गाइडेंस की मैं बात करूँ तो ट्रेजर आइलैंड आ रहा है, है ना। तो यहाँ पर जो भी आपके पॉजिटिव थॉट्स हैं वो आपको जो भी आपकी इच्छाएं हैं वो मैनिफेस्ट करेंगे। तो आपको यहाँ पर एंजल्स की तरफ से गाइडेंस यही मिल रही है कि आपको पॉजिटिव रहना है। जो कुछ भी आप चाहते हैं आप पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव बोलें, पॉजिटिव फील करेंगे तो डेफिनेटली आपकी life में पॉजिटिव होना स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर मेंडिंग का कार्ड जो आ रहा है वो ये बता रहा है, अगर आपके जो लोग हैं आपके आसपास या जिन्होंने आपके साथ गलत किया है, जो आपके Shatru हैं, आप उन्हें माफ़ कीजिए, आप उनको माफ़ करके आगे बढ़िए, है ना। आप उनको फॉरगिव कर दीजिए और उनके जो भी कर्मा हैं उनको आप ईश्वर पर छोड़ दीजिए। और आप आगे बढ़कर माफ़ कर कर अगर आगे बढ़ेंगे तो आगे आपके जीवन में अब आपको सोलमेट ही मिलेंगे, वही लोग मिलेंगे जो आपके लिए पॉजिटिव रहेंगे, जो आपके लिए आपकी ग्रोथ में सहायक रहेंगे, है ना, जो आप जिनके साथ आपकी कंपेटिबिलिटी अच्छी रहेगी। अब आपकी life में आने वाले आने वाले दिनों में आपको ऐसे ही लोग मिलेंगे जो जिनसे आपका सोल कनेक्शन रहेगा। और यहाँ पर कम टू द एज का कार्ड आया है। आपको जीवन में ईश्वर पर विश्वास करके आगे बढ़ना है, हिम्मत दिखानी है। जो कुछ आपकी life में हुआ उसको भूल जाइए, उसको छोड़ दीजिए और ईश्वर पर विश्वास करके फिर से एक नई शुरुआत कीजिए, है ना। ये आपको जो है एंजल्स गाइडेंस दे रहे हैं। और अपनी life में क्लीन इट अप का कार्ड है, अपनी life से नेगेटिव लोगों को जो है रिलीज़ कीजिए, है ना। और साथ साथ थिंकर, थिंकर का कार्ड है जो कि ये बता रहा है हमेशा जो भी सोचें एनालिटिकल सोचें, लॉजिकल थिंकिंग अपनी रखें। जो भी डिसीजन आने वाले दिनों में आप लें वो लॉजिक के हिसाब से लें और दिमाग के हिसाब से लें, भावना में आकर कोई भी निर्णय ना लें। ये आपको जो है एंजल्स गाइडेंस दे रहे हैं। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।